Srinagar airport पे बहुत ही बड़ी, दिल्ली में अंधेरा होने को है। फाइनली पहुंच चुके हैं अहमदाबाद में। 2:20 को ये ट्रेन bhagalpur express जो है अहमदाबाद पे आई थी और करीब 2:40 को वहाँ से चली और अभी अभी हम gandhidham पहुँच चुके हैं। कल सुबह मैं करीब 8:45 9 बजे सोनमर्ग से निकला हूँ और अभी बज रहे हैं 11:30 में 5 मिनट कम है, तो मुझे 26 घंटे हो गए मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूँ। सिक्योरिटी चेक के बाद श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मैं पहुँच चुका हूँ। ये गार्डन, यहाँ पर 5-10 मिनट बैठेंगे, फिर अंदर जाएंगे और अंदर एयरलाइंस का जो फिर सिक्योरिटी चेक होगा, उसके बाद जाएंगे एयरपोर्ट के अंदर। ज़्यादा टाइम हमारे पास है नहीं और चलेंगे एयरपोर्ट के अंदर। श्रीनगर एयरपोर्ट पे बहुत ही बढ़िया बंदोबस्त है। Check in check in check in check in करते रहो, ये करो वो करो, सारा कुछ हो गया है। अभी बोर्डिंग पास हमारे हाथ में है, सामने एयरपोर्ट है। 16:50 की मेरी फ़्लाइट है, तो उसके लिए वेट करेंगे, फिर निकल जाएंगे। फ़्लाइट में से अगर आपको पता है व्यू अच्छा होगा तो आपको व्यू दिखा देंगे। गेट नंबर 5 ऊपर है, तो हमें इन सीढ़ियों से ऊपर जाना पड़ेगा। वैसे हम ऊपर से तो आए हैं। कश्मीर की पहाड़ियों का ट्रैक करके बहुत अच्छा। और मुझे एयरपोर्ट वाकई कोई सा भी अच्छा लगता है, लेकिन श्रीनगर एयरपोर्ट जो है बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही मेरा फेवरेट है, one of the best airport in India. गिर जाते, अभी गिर जाता, आगे देखना ही जरूरी है। 6B, where is the gate number 5? Fine, मेरे सामने है 6B, 5 देख लेते हैं। दुनिया का सबसे महंगा खाना जहाँ मिलता है वो है एयरपोर्ट। ये देखिए, लाउजा रियल इटालियन कॉफ़ी। पता नहीं लोगों को क्यों यहीं पर आकर खाना है। गेट नंबर 3 दिख रहा है, 5 अभी ढूंढना है। यहाँ पर एक स्टोर है बढ़िया सा, क्या बिकता है इसमें? अवसर बिकता है, नेशनल फ्लैग, बर्तन, ये वो कपड़े। यहाँ पे आपको एक स्टॉल मिलेगा, dal chawal and dosa, live counter, live rice dal and dosa. पहली बार देखा है कभी एयरपोर्ट पर मैंने, तो कहीं और मिलता होगा तो पता नहीं।
हमारी फ़्लाइट जो है आधा घंटा लेट चल रही है, अभी 5:20 पे चलेगी, जो पहले 4:50 पर चलने वाली थी। लेकिन आगे का शेड्यूल वही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं है। Bye bye Srinagar, bye bye Kashmir. अभी जस्ट फ्लाइट के अंदर जा रहे हैं हम। 5:20 पर फ्लाइट चलेगी। इस वक्त बाहर का नज़ारा आप देख सकते हो, बिल्कुल बारिश नहीं है, बादल ज़रूर है। दिल्ली में उतर के मौसम का पता करेंगे कैसा है। दिल्ली में अंधेरा होने को है, थोड़ी थोड़ी बहुत लाइट बची है और अभी मैं वापस एयरपोर्ट में जाकर अहमदाबाद की फ़्लाइट पकड़ने वाला हूँ। फाइनली पहुँच चुके हैं अहमदाबाद में। अभी बजे हैं रात के 12:20 और अब यहाँ से जाएंगे रेलवे स्टेशन, रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ेंगे कच्छ के लिए, गांधीधाम के लिए। भागलपुर से गांधीधाम की ट्रेन अभी अभी उसने हमें गांधीधाम पहुंचाया है और बहुत ही अच्छा सफ़र रहा मेरा इस ट्रेन में। और ये भी एक एक्सपीरियंस हो गया कि भागलपुर गांधीधाम ट्रेन में मुझे तो पता नहीं था मैं कभी बैठता, लेकिन आज ये काम भी हो गया है। अब ये ब्रिज पे थोड़ी सी भीड़ ज़्यादा है, ब्रिज पे बहुत भीड़ है सामने, भीड़ कम होते ही वो साइड जाना चाहिए। रात को 2:20 को ये ट्रेन bhagalpur express जो है अहमदाबाद पे आई थी और करीब 2:40 को वहाँ से चली और अभी अभी हम गांधीधाम पहुँच चुके हैं। और स्टोरी में आपको अगर बताऊँ इस ट्रेन की तो बात ये हुई कि मेरी जो फ्लाइट थी ना, उससे थोड़े ही टाइम के बाद कच्छ एक्सप्रेस थी, वो भुज तक जाती है और मैं भुज में रहता हूँ। लेकिन मुझे लगा कि अगर फ़्लाइट लेट हो गई तो दिक्कत हो जाएगी, तो इस वजह से मैंने साप्ताहिक स्पेशल जो ये भागलपुर चलती है, भागलपुर से गांधीधाम के लिए, उसको बुक किया था और अभी अभी उसने 8:30 बजे गांधीधाम पहुंचा दिया है। अहमदाबाद से पूरे रास्ते में बारिश हमें मिली थी और अभी भी बारिश थोड़ी बहुत चल रही है। अब जाऊंगा मैं गांधीधाम बस अड्डे पे और वहां से भुज की बस पकड़ूंगा।
कल सुबह मैं करीब 8:45 9 बजे सोनमर्ग से निकला हूँ और अभी बज रहे हैं 11:30 में 5 मिनट कम है, तो मुझे 26 घंटे हो गए मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूँ सोनमर्ग से कच्छ अपने घर। अभी मैं 10 मिनट चल के पहुँच जाऊँगा। हल्की सी बारिश चल रही है, ज़्यादा बारिश होती तो मुझे रिक्शा करना पड़ता, लेकिन उतनी बारिश है नहीं, रिमझिम रिमझिम बारिश है। और यहाँ सब बता भी रहे थे कि 2 दिन से ऐसी बारिश चल रही है, तो उतना तो मुझे पता था। लेकिन कश्मीर टूर, करगिल, द्रास, सोनमर्ग, श्रीनगर सारा कुछ समाप्त करके फाइनली मैं आज अपने घर पहुंच रहा हूं।